नमस्कार, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप Data Entry की जॉब करना चाहते हैं तो आपको Computer का कौन सा कोर्स करना चाहिए और आपको Computer में किन किन चीज़ों को सीखना चाहिए ताकि जॉब मिलने में आसानी रहे और जब भी आपको जॉब मिले तो वहाँ पर जो भी Data Entry का काम होता है उन सभी काम को आप कर पाएँ। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो Computer सीखने के बाद Data Entry की जॉब करना चाहते हैं और उन्हें बिल्कुल भी नहीं पता है कि Data Entry job के लिए हमें Computer में क्या-क्या सीखना चाहिए। तो खास करके ये वीडियो मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ। अगर आप Data Entry का काम करना चाहते हैं तो ये वीडियो ध्यान से देखिएगा। Data Entry job के लिए हमें Computer में क्या-क्या सीखना है ये तो हम जानेंगे ही, साथ में हम ये भी जानेंगे कि आप इन सब चीज़ों को फ्री में कहाँ से सीख सकते हैं। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि आखिर Data Entry होता क्या है। तो Data Entry का मतलब होता है डेटा को एंटर करना या फिर कहें डेटा को लिखना। जिस भी कंपनी में आप काम करेंगे वहां पर आपको डेटा दिया जाएगा और उसी को देख देख करके आपको Computer में एंटर करना है या फिर कहें लिखना होता है, उसी को Data Entry कहते हैं। आप में से काफ़ी सारे लोग ये भी सोचते हैं कि Data Entry का काम करने के लिए हमें कौन सा computer course करना चाहिए। Data Entry job करने के लिए कोई एक computer course नहीं है कि आप केवल वही computer course करके ही Data Entry का काम कर पाएंगे। आप Computer का कोई भी कोर्स किए हैं, जैसे कि basic computer course भी किए हैं तो भी Data Entry का काम कर सकते हैं, एडीसीए किए हैं, डीसीए किए हैं या फिर अगर आपने ट्रिपल सी भी किया है तो भी आप Data Entry का काम कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो Data Entry का काम करने के लिए आपको computer course को लेकर के ज़्यादा परेशान नहीं होना है। जो भी मैंने कोर्स बताए हैं आप उनमें से कोई भी कोर्स कर सकते हैं या फिर आप और भी बहुत सारे कोर्स हैं उनको भी कर सकते हैं। बस आपको Computer की नॉलेज होनी चाहिए और जब भी आप Computer सीखें तो उसमें आपको कुछ बातों का ध्यान देना होता है, कुछ चीज़ों को आपको अच्छे से सीखना होता है जो आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। उसके बाद आप किसी भी कंपनी में Data Entry का काम बड़े ही आराम से कर सकते हैं। तो देखिए, अगर आप Data Entry का काम करना चाहते हैं तो आपको Computer के कीबोर्ड की जानकारी होनी चाहिए। Data Entry का काम ज़्यादातर जो है कीबोर्ड से ही होता है। ऐसे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए कि इस कीबोर्ड के जितने भी बटन हैं उनको कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे शॉर्टकट बनाना है, कौन सा बटन दबाने से क्या होता है, किस समय पर हमें कौन सा बटन को यूज़ करना है, ये सारी जानकारी कीबोर्ड के बारे में आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद जो है आपको Data Entry करने के लिए माउस की भी जानकारी पता होनी चाहिए। माउस से भी जो है हम Data Entry करते वक्त बहुत सारे काम करते हैं, जैसे कि किसी सॉफ्टवेयर को ओपन करना हो, क्लोज करना हो, या फिर किसी फाइल फोल्डर को ओपन करना हो, या फिर कोई सेटिंग करनी हो, या फिर और भी बहुत सारे काम होते हैं जो माउस के द्वारा भी किए जाते हैं। तो माउस में जो है टोटल तीन बटन होते हैं, लेफ्ट क्लिक, राइट क्लिक और एक स्क्रॉल बार होता है। कौन से बटन को कब प्रेस करना है, कितनी बार प्रेस करना है और किस बटन को दबाने से क्या होता है, ये माउस के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। माउस चलाना आपको आना चाहिए।
इसके बाद जो अगला काम आपको आना चाहिए वो है फ़ाइल मैनेजमेंट का। आपको अपने Computer में जो है फ़ाइल को मैनेज करना आना चाहिए, जैसे कि फ़ाइल बनाना आना चाहिए, फ़ाइल को सेव करना, किसी फ़ाइल या फ़ोल्डर को सर्च करना या फिर जो है फ़ोल्डर बनाना आना चाहिए। फ़ाइल या फ़ोल्डर को व्यवस्थित करना भी आना चाहिए, किस फ़ाइल को कहाँ पे रखना है और कैसे रखना है, फ़ोल्डर को कहाँ पे रखना है, कौन सा फ़ोल्डर कहाँ पे रहेगा, फ़ोल्डर कैसे बनाना है, इस तरह से आपको फ़ाइल मैनेजमेंट का काम भी आना चाहिए। इसके अलावा आपको जो है कुछ सॉफ्टवेयर हैं जिसमें Data Entry का काम होता है, उनके बारे में आपको बेसिक जानकारी ज़रूर पता होनी चाहिए। एडवांस जानकारी की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि Data Entry का मतलब होता है कि देख करके डेटा को लिखना, तो इसमें जो है किसी भी सॉफ्टवेयर के बारे में एडवांस जानकारी की ज़रूरत ही नहीं है। जो मैं आपको सॉफ्टवेयर बता रहा हूँ, इन सॉफ्टवेयर में अगर आपको बेसिक जानकारी भी है तो भी आप Data Entry का काम कर सकते हैं और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर हैं, इन्हीं में जो है Data Entry का काम होता है। पहला सॉफ्टवेयर है एम एस Excel, दूसरा है ms word, तीसरा है एम एस एक्सेस और चौथा है एम एस power point. ये जो चार सॉफ्टवेयर हैं ये ऑफिस के अंतर्गत आ जाते हैं। जो भी आप Computer course करेंगे उस सभी कोर्स में जो है आपको ये चारों सॉफ्टवेयर पढ़ाए जाते हैं। इसके अलावा जो है गूगल का एक सॉफ्टवेयर है गूगल डॉक्स करके और दूसरा सॉफ्टवेयर है गूगल सीट्स करके। इन दोनों सॉफ्टवेयर में जो है Data Entry का काम किया जाता है और ये ऑनलाइन टूल हैं गूगल के जो Data Entry काम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो आपको साथ में जो है गूगल डॉक्स और गूगल सीट्स के जो सॉफ्टवेयर हैं उनके बारे में भी पता होने चाहिए, उनके बारे में भी बेसिक जो जानकारी है वो आपको आना चाहिए। और ख़ास करके आपको Excel के अंदर और गूगल सीट के अंदर जो है डेटा को व्यवस्थित करना आना चाहिए, डेटा को टाइप करना आना चाहिए, डेटा को सही क्रम में लिखना आना चाहिए। Excel सॉफ्टवेयर को और गूगल सीट सॉफ्टवेयर को आपको थोड़ा अच्छे से सीख लेना है, क्योंकि Data Entry का सबसे ज़्यादा काम इन्हीं दोनों सॉफ्टवेयर में होता है। इन दोनों सॉफ्टवेयर को आप बेसिक ही सीखिएगा, लेकिन थोड़े से अच्छे से पकड़ बना के सीखिएगा, जो भी सीखिएगा सही से सीखिएगा। बाकी आपको इसके अंदर डेटा को व्यवस्थित करना आना चाहिए कुछ इस तरह से, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो डेटा जहां पर रहेगा सही क्रम में आपको व्यवस्थित करना आना चाहिए, उसको मैनेज करना आना चाहिए। जब आप जो है इस सॉफ्टवेयर को सीखोगे तो उसमें जो है आपको ये चीज़ें बताई जाएगी। इसके अलावा जो है आपको कुछ इंपॉर्टेंट शॉर्टकट होते हैं Excel, power point, word के या फिर कहें गूगल सीट के, तो उन इंपॉर्टेंट शॉर्टकट को भी आपको ज़रूर से सीख लेना है। Data Entry का काम करते वक्त ये जो शॉर्टकट होते हैं वो आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, बहुत ही सारा समय आप बचा सकते हो। इसके अलावा जो है गूगल सीट और Excel के कुछ ऐसे फार्मूले होते हैं जो बेसिक होते हैं, उनके बारे में जो है आपको ज़रूर पता होना चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कि इन फार्मूलों को जो है कहाँ पर यूज़ करना है, किस समय यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है। जो गूगल सीट और Excel के फार्मूले होते हैं जो बेसिक वाले, उनके बारे में तो आपको ज़रूर पता होना चाहिए। एक और बात, जिस तरह से Excel काम करता है ना, ठीक उसी तरह से गूगल सीट काम करता है, बिल्कुल सेम है दोनों, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपने केवल Excel सीख लिया तो आप गूगल सीट को आराम से चला लोगे बिना सीखे ही। इसके बाद बात करते हैं टाइपिंग स्पीड को लेकर के। अगर आप Data Entry का काम करना चाहते हैं तो आपकी टाइपिंग स्पीड भी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि Data Entry का काम टाइपिंग पर ही होता है और अगर आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी नहीं है तो आप Data Entry काम में सेलेक्ट भी नहीं होंगे और अगर आप किसी कंपनी में सेलेक्ट भी हो जाते हैं तो वहाँ पर आपको Data Entry का काम करने में परेशानी हो सकती है। तो आपको टाइपिंग स्पीड पर भी ध्यान देना है। आपको कम से कम 30 की टाइपिंग स्पीड ज़रूर बनानी है। 30 शब्द प्रति मिनट आपकी टाइपिंग स्पीड होनी ही चाहिए। इसके अलावा अगर आपकी 40 है तो और अच्छा रहेगा। इसके बाद जो है Data Entry काम करते वक्त आपको एक्यूरेसी का बहुत ज़्यादा ध्यान देना होता है, यानी शुद्धता का। जो भी आप डेटा एंटर करें उसमें कम से कम गलतियाँ हो, एकदम सटीक Data Entry करें। जो आपको डेटा दिया गया है उसे अच्छे से ध्यान से पूरा एक्यूरेसी के साथ आपको Data Entry का काम करना होता है और ये काम आप तभी कर पाएंगे जब आप शुरू में अपनी आदत बना लेंगे। जब भी आप Excel के अंदर या फिर गूगल सीट के अंदर या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर के अंदर Data Entry काम करने की प्रैक्टिस करें तो आप ये कोशिश करें कि आप कम से कम गलतियां करें। जो भी डेटा आप टाइप करें वो पूरी एक्यूरेसी के साथ टाइप करें। इससे जो है आपकी एक हैबिट बन जाएगी और जिस भी कंपनी में आप काम करने जाएंगे उसमें जो है कम से कम गलतियाँ करेंगे और पूरे एक्यूरेसी के साथ आप Data Entry का काम कर पाएंगे। इसके अलावा अगर आपके पास कोई एडिशनल स्किल्स हैं, जैसे कि अगर आप डेटा प्राइवेसी के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं, डेटा सिक्योरिटी के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं कि डेटा पर कैसे सिक्योरिटी बनानी है, डेटा को कैसे प्राइवेट करना है, इन सभी के बारे में अगर आपको थोड़ी बहुत जानकारी है तो और अच्छा रहेगा। इसके अलावा जो है अगर आप जो है ट्रबल शूटिंग के बारे में जानते हैं, जैसे कि थोड़ी बहुत Computer की जो समस्याएं हैं उनको हल करना जानते हैं, उनको सॉल्व करना जानते हैं तो और अच्छा रहेगा। जैसे कि कभी-कभी जो है माउस की सेटिंग करना हुआ, Computer में कुछ सेटिंग करना हुआ, माउस नहीं काम कर रहा है या फिर कीबोर्ड सेटिंग की वजह से बंद हो गया है, या फिर जो है और भी छोटी-मोटी जो Computer की समस्याएं हैं अगर आप उसे सॉल्व करेंगे तो और जो है आपके लिए अच्छा रहेगा। थोड़ी बहुत ईमेल की जानकारी होनी चाहिए, जैसे कि ईमेल भेजना, ईमेल प्राप्त करना, Internet यूज़ करना आना चाहिए, जैसे कि Internet कनेक्ट करना, ब्राउजिंग करना, किसी भी सॉफ्टवेयर से प्रिंट करना आपको पता होना चाहिए। साथ में जो है पीडीएफ बनाना, पीडीएफ को एडिट करना, इन सभी के बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा बात करते हैं कि अगर आप इन सब चीज़ों को सीखना चाहते हैं तो कहाँ से सीख सकते हैं। तो ये सब जो है आप बिल्कुल फ्री में सीख सकते हैं। ये सब चीज़ें जो है मैंने पूरा डिटेल में अच्छे से सिखाया है। अगर आप जो है GULAB GURU चैनल पर जाएंगे तो आपको जो है वहाँ पर एक प्लेलिस्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। प्लेलिस्ट पर जैसे ही आप क्लिक करिएगा तो आपको ढेर सारी प्लेलिस्ट मिलेगी। अगर आपको Computer का बेसिक ज्ञान सीखना है तो भी प्लेलिस्ट है, अगर आपको टाइपिंग नहीं आती है तो आप टाइपिंग भी सीख सकते हो। ms word मैंने पूरा सिखा दिया है। अगर आप ये वाली प्लेलिस्ट सिर्फ देख लेते हो तो आप पूरा ms word सीख जाओगे। इसके अलावा आपको कुछ सीखने की ज़रूरत ही नहीं है। Excel मैंने आपको पूरा अच्छे से सिखा दिया है। केवल छियालीस वीडियो देख करके आप पूरा Excel अच्छे से सीख सकते हो और कोई भी Data Entry का काम बड़े ही आराम से कर सकते हो। इसके अलावा मैंने power point भी सिखा दिया है, एम एस एक्सेस भी सिखा दिया है, हिंदी टाइपिंग भी आपको सिखा दी है, आप हिंदी टाइपिंग भी सीख सकते हो। टैली भी सिखा दिया है और Data Entry करते वक्त जिन फार्मूलों की हमें ज़रूरत पड़ती है वो सब फार्मूले जो है मैंने यहाँ पर आपको बता दिए हैं। इसके अलावा कुछ और फार्मूले हैं वो भी मैंने आपको यहाँ पर एक प्लेलिस्ट बना करके दे दिया है, आप इसे भी देख लीजिएगा। इसके अलावा जो है Data Entry काम करने के लिए पीडीएफ बनाना होता है या फिर ईमेल भेजना होता है या फिर पेज सेटअप वगैरह करना होता है, प्रिंट करना होता है, वो सब कुछ जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ठीक है, तो ये सब चीज़ें जो है आपको Gulab Guru चैनल पर मिल जाएगी। आप जो है जा करके एक एक करके पूरी प्लेलिस्ट को चेक करिएगा, पूरा डिटेल में पूरा अच्छे से एक एक चीज़ को मैंने आपको समझाया है। सीधी भाषा में कहूँ कि अगर आपको Data Entry का काम करना है तो आप मेरी सभी प्लेलिस्ट को देख लीजिएगा, M S Word, Excel, power point और इसके बाद मैंने और भी वीडियो बनाए हैं जैसे Internet पे ईमेल वगैरह कैसे भेजना है, ईमेल कैसे मैनेज करना है, प्रिंट कैसे निकालना है और भी बहुत सारी वीडियो मैंने चैनल पर दी है। बस आप उन वीडियो को देख लोगे ना तो आपको कहीं पर इंस्टीट्यूट में जाने की ज़रूरत ही नहीं है। आप घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन पर ये सारी वीडियो देख करके सीख सकते हो। और मैं आपको लास्ट में जो है एक और बात बता देना चाहता हूँ कि सर्टिफिकेट कोई मायने नहीं रखता है। अगर आप कोई कोर्स कर लेते हैं और आपके पास सर्टिफिकेट है और आप ये चाहते हैं कि सर्टिफिकेट दिखा करके हम कोई भी जॉब पा जाएं तो ये थोड़ा सा इम्पॉसिबल है। आपके पास अगर स्किल रहेगी तो ही जो है आपको वो जॉब मिलेगी। स्किल का मतलब है कि आपको उसमें काम करना आना चाहिए। अगर आपके पास स्किल है और अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो भी आपको जॉब मिल जाएगी। कई सारे एग्जाम्पल मैंने देखे हैं जिनके पास जो है कोई भी सर्टिफिकेट नहीं था, केवल उनके पास स्किल थी जिसकी वजह से वो काफ़ी सारी कंपनियों में जॉब कर रहे हैं। तो ये जो भी डिटेल मैंने आपको बताई है, एक तरह से मैंने आपको एक आइडिया दिया है कि आपको अगर Data Entry की जॉब करनी है तो आपको इन चीज़ों पर विशेष करके ध्यान देना है। अगर आप जो है इनके अलावा कोई और चीज़ सीख लेते हो और भी कंप्यूटर की जानकारी सीख लेते हो तो वो आपके लिए एक प्लस पॉइंट है। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, कम से कम पाँच लोगों को व्हाट्सएप पर शेयर कर दीजिएगा ताकि और भी लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।